देश में बजट स्मार्टफोन्स के जरिये अपनी जगा बनाने वाली कम्पनी MI ने MI 11 की सीरीज को 29 मार्च को लॉंच कर दिया है अब लॉंच के बाद MI 11 की डिटेल सामने आ चुकी है हाला कि MI 11 सीरीज को भारत में फिला लॉंच नहीं किया गया है लेकिन उमीद है कि ये फ्लैक्शिप सीरीज जल्द ही भारत में भी पेश की जाएगी ये कम्पनी पहले ही अपने स्मार्टफोन्स से भारत में धाक जमा चुकी है साथ ही MI भारत के अंदर मिडल क्लास लोगों में अपनी जगा बना चुकी है तो चलिए आपको बताते हैं कि MI 11 सीरीज के स्मार्टफोन्स में क्या कुछ खास है दरसल कम्पनी ने MI 11 सीरीज के तीन मॉडल्स MI 11 अल्टरा, MI 11 प्रो और MI 11 लाइट को लॉंच किया है पहले बात MI 11 अल्टरा के कर लेते हैं MI 11 अल्टरा फोन क्वालकूम स्नैप ड्रेगन 888 प्रोसेसर से लेस है इसमें 6.81 इंच का 2K HD PLUS E4 AMOLED डिस्पले दिया गया है और वहीं ये फोन 12 GB RAM की स्पेस आपको देता है फोटोग्रेफिक के लिए MI 11 अल्टरा फोन में ट्रिपल रियर कैमरा सेटप दिया गया है इसके साथ ही आपको 50 MP PLUS 48 MP PLUS 48 MP के प्राइमरी वाइड एंगल कैमरा दिये गए हैं वहीं सेल्फी के लिए फोन में 20 मेगा पिक्सल का कैमरा मौजूद है इसके अलावा दमदार बैटरी बैकप के लिए फोन में 5000 mAh की बैटरी मिलेगी अगर बात इसकी कीमत की करें तो MI Ultra मौडल की कीमत भारतिय रुपियों में करीब 47,500 रुपिय होगी अगर MI 11 Pro की बात करें तो इस फोन की स्पेसिफिकेशन्स 11 Ultra के वेरियन जैसी ही है अंतर बस इतना है कि फोन में आपको सेकेंडरी डिस्प्लेय नहीं मिलेगी MI 11 Pro में Qualcomm Snapdragon 888 का प्रोसेसर है साथ ही आपको 8GB RAM प्लस 256GB की स्टोरेज मिलेगी इसमें भी फोटोग्रेफिक के लिए ट्रिपल रियर कैमरा सेटप मौजूद है जिसमें 50MP प्लस 13MP प्लस 8MP का टेली फोटो कैमरा सेटप मिलेगा साथी फ्रन्ट कैमरा 20MP का होगा बैटरी पेकप के मामले में ये स्मार्टफोन OnePlus 9 की तरह होगा MI 11 Pro में यूजर्स को 5000mH की बैटरी मिलेगी इस फोन को आप ब्लाक, ग्रीन और वाइट कलर आप्शन्स में खरीच सकते हैं वहीं अगर MI 11 Lite की बात करें तो 11 Lite इस सीरीज का सबसे पतला और हलका फोन है इसका वजन सिर्फ 169 ग्राम है वहीं इसमें स्पीड के लिए Qualcomm Snapdragon 780 प्रोसेसर दिया गया है साथ ही 8GB RAM और 256GB की स्टोरेज की सुविधा आपको मिलेगी फोटोग्राफी के लिए MI 11 Lite में ट्रिपल रियर कैमरा सेटप दिया गया है यानि आपको 14 MB प्लस 8 MB प्लस 5 MB का कैमरा सेटप मिलेगा इसके साथ ही सेलफी के लिए फोन में 20 MB का कैमरा दिया गया है MI 11 Lite फोन की बैटरी 4250 MHz की है आज जब स्मार्टफोन बनाने वाली कमपनिया अपने फोन के साथ चार्जिंग यूलिट नहीं दे रही है SMMI की तरफ से इस फोन के साथ चार्जर दिया जा रहा है अब ये देखना दल्चस्प होगा कि लॉंच के बाद भारत में MI की एक खास 11 सीरीज उतनी ही सफल हो पाएगी जितने पहले के फोन हुए है या नहीं